नमस्कार। रायपुर में कांग्रेस के अधिवेशन में विपक्षी एकता को लेकर के बहुत विस्तार से चर्चा हुई। दो दिन तक कांग्रेस की राजनीतिक मामलों की जो समिति थी उसने इस पर चर्चा की और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष MallikarjunKharge ने खुलकर इसके बारे में बात की। उन्होंने खुलकर कहा कि 2024 का चुनाव लड़ने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर देने के लिए, उसको हराने के लिए विपक्ष की एकता बहुत जरूरी है। इससे पहले उन्होंने नगालैंड में अपनी चुनावी सभा में कहा था कि विपक्षी एकता बहुत जरूरी है, विपक्ष का गठबंधन बनना बहुत जरूरी है। रायपुर के अधिवेशन में कांग्रेस के नेताओं ने उम्मीद भी जताई कि यह विपक्ष का गठबंधन जरूर बनेगा। और जिस समय कांग्रेस के नेता रायपुर में विपक्षी एकता बनाने के बारे में विचार कर रहे थे, उसी समय बिहार के पूर्णिया में महागठबंधन की रैली हो रही थी, जहां कांग्रेस नेताओं की मौजूदगी में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा, दूसरी बार कहा, दो दिन तीन दिन के भीतर दूसरी बार कहा कि विपक्ष की एकता बननी चाहिए है और वो विपक्ष की एकता बनाने की जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी की है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी तय करे कि ये कैसे बनेगी। इसके पहले एक हफ्ते पहले भी उन्होंने ये बात कही थी, उसी को दोहराया उन्होंने 25 तारीख को, 25 फरवरी को पूर्णिया में। और उसी समय कांग्रेस पार्टी रायपुर में इसको लेकर के विचार कर रही थी। तो अब सवाल है कि विपक्षी एकता को लेकर के जो इतनी चर्चा हो रही है, कांग्रेस पार्टी भी जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है वो चर्चा कर रही है, उम्मीद कर रही है कि विपक्ष का गठबंधन होगा। विपक्ष के बड़े नेताओं में से एक है नीतीश कुमार, वो कह रहे हैं कि गठबंधन बनेगा और कांग्रेस पार्टी को इसकी पहल करनी चाहिए। दूसरे नेता भी इधर उधर पहल कर ही रहे हैं। तो अब सवाल है कि विपक्ष की एकता किस तरह से बनेगी, किस मॉडल पर विपक्ष की एकता बनेगी, कौन सा मॉडल 2024 में होगा जो, जो जिससे विपक्ष की सफलता की गारंटी बनेगी। इसके लिए थोड़ा सा पॉलिटिकल हिस्ट्री, इतिहास के पन्ने पलटने होंगे और देखना होगा कि अब तक कौन-कौन सा मॉडल सफल रहा है। तो विपक्ष के गठबंधन के कई मॉडल रहे हैं और आमतौर पर वो मॉडल गैर कांग्रेसवाद के थे। चूंकि कांग्रेस सबसे बड़ी राजनीतिक ताकत थी और लगातार कांग्रेस पार्टी सरकार में थी, तो उसको हराने के लिए विपक्ष का गठबंधन बनता था। तो वो ज्यादातर मॉडल उसी के हैं। और एक मॉडल है जो BJP को हराने के लिए बना था, नॉन BJP पार्टीज का, हालांकि वो भी बहुत ढीला ढाला सा गठबंधन था, वो 2004 का था। तो कई मॉडल्स में से तीन मॉडल विपक्ष के गठबंधन के ऐसे हैं जो सफल रहे हैं। सबसे पहले 1977 का मॉडल, उसके बाद उन्नीस सौ नवासी का मॉडल और फिर 2004 का मॉडल। ये तीनों सफल रहे थे। तीनों बार विपक्ष ने एकजुट होकर के और सरकार पलट दी थी और तीनों बार प्रचंड बहुमत की सरकार थी। और प्रचंड बहुमत तो दो बार तो कम से कम बहुत प्रचंड बहुमत की सरकार थी जिसको हराया, और तीसरी बार भी एक अस्थायी लोकप्रिय सरकार थी, लोकप्रिय प्रधानमंत्री थे जिनको हराया विपक्ष ने।
सबसे पहले 77 की बात करें तो 1977 का एक मॉडल था, जिसमें तमाम जो समाजवादी पार्टियाँ थीं और हिंदू राष्ट्रवाद की राजनीति करने वाली जो पार्टी थी, भारतीय जनसंघ, इन सब का विलय हो गया था। ये सब मिल करके और इन लोगों ने एक जनता पार्टी बनाई थी, जिसके बारे में अटल बिहारी वाजपेयी ने एक समय कहा था कि हम सबने अपनी अपनी नौकाएँ जला दी थी और जनता पार्टी के जहाज पर सवार हो गए थे। तो वो जनता पार्टी का एक जहाज बना था जिसमें तमाम समाजवादी पार्टियाँ थीं और भारतीय जनसंघ थी। इसके अलावा अन्ना डीएमके और डीएमके अलग लड़े थे, कम्युनिस्ट पार्टियाँ अलग लड़ी थी और कांग्रेस से तो सबको लड़ना ही था, कांग्रेस से सब लड़ रहे थे। तो ये मॉडल बहुत सफल हुआ और पूर्ण बहुमत से ज्यादा सीटें, दो सौ पंचानवे सीट जनता पार्टी ने उस समय जीती और उसकी सरकार बनी थी। तो वो एक, एक सचमुच का विपक्ष का गठबंधन था। वो गठबंधन सबने मिलकर के एक पार्टी बना ली थी और उसमें कांग्रेस पार्टी से आए हुए कई नेता थे, जैसे बाबू जगजीवन राम, मोरारजी देसाई, चंद्रशेखर, ये सब लोग थे जो कांग्रेस छोड़ करके समाजवादी धारा की राजनीति में आए थे। हिंदू राष्ट्रवाद की राजनीति करने वाली जो भारतीय जनसंघ थी उसके दोनों बड़े नेता थे अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी, वो भी जनता पार्टी में शामिल हो गए थे। जनता पार्टी के सर्वोच्च नेता जो, जिन, जो चुनावी राजनीति में नहीं थे लेकिन जिनके नाम से सारी राजनीति हो रही थी वो जयप्रकाश नारायण थे, जिनकी लंबी समाजवादी परंपरा से वो आते थे। और भी अलग-अलग धारा के कई नेता उस गठबंधन में उस, उसमें शामिल थे, जो समाजवादी भी थे, जिसमें मधु लिमये, चौधरी चरण सिंह, राजनारायण जैसे एकदम ठेठ खाटी समाजवादी लोग भी थे। तो ये एक तरह के से कई पार्टियों का, कांग्रेस की विचारधारा से जुड़े लोगों का, समाजवाद की विचारधारा से जुड़े लोगों का, हिंदू राष्ट्रवाद की राजनीति करने वालों का एक साझा एक गठबंधन था। हालाँकि ये, ये जीत गए लोग, चुनाव जीत गए, सरकार बन गई इनकी, लेकिन इसके बिखरने और फेल होने के बीज इसके गठन के समय, इसकी स्थापना के समय ही पड़ गए थे। इतनी अलग विचारधारा की पार्टियाँ जिसके नेता अपने स्वतंत्र अपनी राजनीति कर चुके थे, तो उनसे ये उम्मीद नहीं की जा सकती थी वो कि वो किसी एक नेता के तहत रह के, उसके अधीन रह के काम करेंगे। और ये सरकार बनने के थोड़े दिन के बाद ही इसकी कहानी शुरू हो गई थी और दोहरी नागरिकता को लेकर के जनता पार्टी और जनसंघ के लोगों की, की, की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ निष्ठा को लेकर के ये सवाल शुरू हुआ था। लेकिन और भी कई कारण थे जिससे ये गठबंधन बिखर गया। लेकिन ये पहला प्रयोग था जिसने कांग्रेस की सत्ता को चुनौती दी थी और 30 साल तक कांग्रेस जो लगातार सत्ता में थी उसको हराया था। ये पहला बार, ये पहली बार था, ये पहला प्रयोग था। दूसरा प्रयोग उन्नीस सौ नवासी में हुआ, तब भी कांग्रेस पार्टी 400 से ज्यादा एमपी की सीट थी, एमपी की पार्टी थी। और राहुल गांधी, अरे माफ करिएगा, राजीव गांधी बहुत पॉपुलर नेता थे और बोफोर्स के दाग के बावजूद उनकी लोकप्रियता देश के ज्यादातर बड़े हिस्से में, ज्यादातर हिस्से में कायम थी। तो उसके खिलाफ एक गठबंधन बना था, लेकिन वो सिर्फ वो जनता पार्टी टाइप का गठबंधन नहीं था कि जो जैसे जनता पार्टी में सारी पार्टियाँ मिलकर के उन लोगों ने एक पार्टी बनाई थी, वैसा नहीं था। ये समाजवादी जो जितने पार्टियाँ थी, जितने धड़े थे, वो एकजुट हुए थे। BJP अपना अलग चुनाव लड़ रही थी, कम्युनिस्ट पार्टियाँ अलग चुनाव लड़ रही थी, जो दक्षिण की दूसरी प्रादेशिक पार्टियाँ हैं वो अपना चुनाव अलग लड़ रही थी। लेकिन सबका मकसद एक, एक था कि कांग्रेस को हराना है।
और कॉमन मुद्दा एक था कि बोफोर्स का मुद्दा उठा करके चुनाव लड़ना है। मिस्टर क्लीन की जो छवि थी राजीव गांधी की, उसके ऊपर दाग लगाना था बोफोर्स के जरिए, और एकजुट होकर के एक, एक ऐसा गठबंधन बनाया गया था जिसमें कोई किसी की राह नहीं काट रहा था। दक्षिण की पार्टियां अपना लड़ रही थी कांग्रेस के खिलाफ, समाजवादी पार्टियां कांग्रेस के खिलाफ लड़ रही थी, जो कम्युनिस्ट पार्टियां लड़ रही थी वो कांग्रेस के खिलाफ लड़ रही थी। तो ये सब अपनी अपनी जगह अपने अपने राज्य में जहां जिसका मजबूत पकड़ थी उस राज्य में वो चुनाव लड़ रहा था। और इस, इस कॉमन मुद्दे पर बोफोर्स का कॉमन मुद्दा था और एक कॉमन चेहरा भी था बीपी सिंह का। किसी ने उनको घोषित नहीं किया था कि ये प्रधानमंत्री होंगे, लेकिन चूंकि वो चैलेंजर थे, वो चैलेंज दे करके, और उन्होंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी थी, मंत्री पद छोड़ के हटने के बाद उन्होंने पार्टी भी छोड़ दी थी और वो लोकसभा की सदस्यता भी छोड़ दी थी, और एक बहुत हाई प्रोफाइल चुनाव में इलाहाबाद का उपचुनाव लड़ करके वो जीते थे। तो एक तरह की कहानी 77 जैसी कहानी उस समय दोहराई जा रही थी। जैसे इमरजेंसी के समय जो कहानी हुई थी और जबलपुर की सीट लोकसभा की खाली हुई थी और 25-26 साल के युवा शरद यादव उस सीट से लड़े थे जबलपुर से गोविंद दास सेठ के खिलाफ और जीत करके आए थे, और उससे अपोजिशन का जैसा माहौल बना था, उस तरह का माहौल नवा-, नवासी के चुनाव से पहले इलाहाबाद उपचुनाव से बन गया था, जहां बीपी सिंह चुनाव जीते थे, अम, वो सीट खाली हुई थी अमिताभ बच्चन के इस्तीफे से। तो वो एक कहानी, वो उस, उससे एक माहौल बना था। तो बीपी सिंह एक चेहरा थे, बोफोर्स का मुद्दा था और अपोजिशन की पार्टियों का यह संकल्प था कि कांग्रेस को हराना है। तो ये नवासी का एक मॉडल था। और दूसरा मॉडल उसके बाद एक छियानवे अंठानवे का भी मॉडल था, लेकिन वो कोई एकजुट होकर के नहीं लड़ा था, ना कोई एक मुद्दा था जिसके, न कोई केंद्रीय मुद्दा नहीं था, कोई केंद्रीय कोई चेहरा नहीं था और, अ, पार्टियों का गठबंधन भी नहीं था। फिर 2004 में आकर के एक प्रयोग हुआ और वो प्रयोग भी सफल हुआ। पूरे ये, ये, ये 2004 का चुनाव कई मायने में नवासी और 1977 से थोड़ा अलग है, क्योंकि 2004 में जो सरकार थी, अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे, वो बहुत लोकप्रिय थी सरकार, और सरकार इस भरोसे में थी, सरकार ये मान के चल रही थी कि देयर इज नो अल्टरनेटिव, कोई अल्टरनेटिव नहीं था, अटल बिहारी वाजपेयी के मुकाबले कोई नेता नहीं था। और सरकार अपने कामकाज को लेकर के इतनी आश्वस्त थी कि उसने इंडिया साइनिंग और फील गुड का प्रचार शुरू कर दिया था। योजनाएं जरूर उस समय बनी थी, बड़ी योजनाएं बनी थी सड़कों की, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की, लेकिन उन योजनाओं का भी धरातल पर आना बाकी था। उसके पहले ही इंडिया साइनिंग और फील गुड का ढिंढोरा पीटा जाने लगा और ये मान लिया गया कि विपक्ष की तरफ से कोई ऑप्शन नहीं है तो कोई लड़ ही नहीं सकता है। और इस भरोसे में, इस अति आत्मविश्वास में भारतीय जनता पार्टी एनडीए समय से पहले चुनाव में गया था और वो चुनाव हार गया था, जबकि सामने कोई मजबूत गठबंधन नहीं था, कोई मजबूत नेता नहीं था। Sonia Gandhi नेता थी अटल बिहारी वाजपेयी के मुकाबले, और उस समय कई राजनीतिक जनका-, जानकारों ने टीना फैक्टर, जो देयर इज नो अल्टरनेटिव के मुकाबले कहा था कि बिकॉज सीटा, मतलब Sonia is the alternative so there is no alternative, मतलब Sonia Gandhi वाजपेयी की अल्टरनेटिव है इसलिए कोई अल्टरनेटिव नहीं है। तो इस, इस, इस आधार पर, इस भरोसे में गई थी हम, मैं भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ने और चुनाव हार गई थी।
तो अब यह सवाल है कि 2024 में विपक्षी एकता किस मॉडल पर बनेगी, नवासी के मॉडल पर, 77 के मॉडल पर या 2004 के मॉडल पर, या कोई नया मॉडल इवॉल्व करेगा, कोई एक अभी मौजूदा समय के हिसाब से कोई नया फॉर्मूला बनाना होगा। जब 2024 की स्थिति देख रहे हैं अभी एक साल पहले 2023 में, तो काफी कुछ 2004 के जैसी समानता दिख रही है इसमें। अभी भी सरकार बहुत आत्मविश्वास में है कि कोई विकल्प नहीं है Narendra Modi का। ये तमाम अभी अभी हाल में एक सर्वे हुआ था जिस सर्वे में प्रधानमंत्री की लोकप्रियता 50 प्रतिशत से ज्यादा थी, तो उनकी लोकप्रियता में कोई कमी नहीं आई है। एक अमेरिकन एजेंसी ने, मॉर्निंग कंसल्ट नाम की एक एजेंसी ने अभी सर्वे किया जिसमें बताया कि वो दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर हैं और उसके सर्वे के हिसाब से भारत में उनको 70 प्रतिशत से ज्यादा अप्रूवल रेटिंग है। तो भारतीय जनता पार्टी ये मान के चल रही है, बार बार उसके नेता कह रहे हैं कि कोई वैकेंसी नहीं है ऊपर, प्रधानमंत्री का पद खाली नहीं है, कोई वैकेंसी नहीं है, न खाली है न खाली होने वाली है। और ये जो सर्वे आ रहे हैं उससे ये स्थिति प्रमाणित हो रही है। इस इसी तरह की स्थिति अटल बिहारी वाजपेयी के समय 2004 में थी और उनके समय तो एक उस समय के जो सबसे बड़े ज्योतिष थे, जिनका सबसे ज्यादा नाम था ज्योतिषीय गणना में, उन्होंने कहा था कि वाजपेयी जी पद पर रहते ही उनका निधन होगा, यानी वो जब तक जीवित रहेंगे तब तक प्रधानमंत्री रहेंगे। तो वो वो भी एक भरोसे का कारण था। तो उस हिसाब 2024 की स्थिति 2004 से इस मामले में मिल रही है कि सरकार और भारतीय जनता पार्टी पूरे आत्मविश्वास में है कि Narendra Modi का कोई विकल्प नहीं है। दूसरे, जिस तरह से 2004 में इंडिया साइनिंग और फील गुड का डंका बजाया गया था, उसी तरह से अभी अमृतकाल का डंका बज रहा है और अमृतकाल के साथ साथ भारत के विश्वगुरु होने का डंका बज रहा है। भारत में इस साल जी ट्वेंटी की मीटिंग होनी है, उसकी सालाना उसका सम्मेलन होना है, भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है, तो इसको लेकर के भी भारत के विश्वगुरु होने का डंका बज रहा है। हालाँकि भारत के विश्वगुरु होने से किसी आम नागरिक को 140 करोड़ लोगों को कोई फायदा हो रहा है वो अभी नहीं दिख रहा है, लेकिन ये एक परसेप्शन है, धारणा के स्तर पर कम से कम ये माना जा रहा है। तो ये समानता है कि सरकार बहुत आत्मविश्वास में है, भारतीय जनता पार्टी बहुत आत्मविश्वास में है विकल्प को लेकर के कि विपक्ष में कोई लड़ने वाला नहीं है, और अपने अपनी उपलब्धियों को लेकर के। दूसरा एक समानता यह भी है कि विपक्ष बहुत बिखरा हुआ है, कोई एकता अभी बन नहीं रही है। सो विपक्ष में भी कई लोग ये कह रहे हैं कि भाजपा से लड़ना मुश्किल है क्योंकि विपक्ष की एकता नहीं बन रही है, सारी पार्टियाँ बिखरी हुई हैं, सारे नेताओं की अपनी अपनी महत्वाकांक्षा है और हर हर नेता अपनी महत्वाकांक्षा में राजनीति कर रहा है। तो ये फैक्टर है 2004 की तरह का। तो ऐसा लग रहा है कि गठबंधन भी 2024 में 2004 की तरह का ही बनाना होगा, उसी तरह का बनेगा तभी कोई काम बन सकता है, क्योंकि अब तो कोई पार्टी, कोई भी क्षेत्रीय पार्टी अपनी पार्टी का मर्जर नहीं करने जा रही है किसी दूसरी पार्टी में।
और न कोई ऐसा गठबंधन बनने जा रहा है, न कोई मोर्चा बना करके लड़ने की बात हो रही है। हर पार्टी को अपने अपने असर वाले राज्य में चुनाव लड़ना है। तो अगर सिर्फ राज्यवार गठबंधन हो जाए तब भी एक मजबूत लड़ाई की स्थिति बनती है और वो स्थिति बनेगी जिसके बारे में कई नेताओं ने कहा कि हर सीट पर विपक्ष का एक उम्मीदवार हो, यानी 543 सीटों पर विपक्ष का एक एक उम्मीदवार हो, चाहे वो जिस पार्टी का हो, वो अगर होता है तो BJP के साथ लड़ाई की स्थिति बनेगी। और इसके लिए अलग-अलग आप राज्यवार देखें, मोटे तौर पर ये बहुत डिटेल आंकड़ा नहीं है, लेकिन मोटे तौर पर अगर बात करें तो अभी चार बड़े राज्यों में यूपीए मजबूत स्थिति में है और जिसमें से तीन राज्यों में उसकी सरकार है और एक राज्य में अभी सरकार थी थोड़े समय पहले तक। ये चार राज्य हैं बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। इसमें बिहार, झारखंड और तमिलनाडु में यूपीए की सरकार है। बिहार में जनता दल और राष्ट्रीय जनता दल बड़े पार्टनर हैं, जनता दल सरकार का नेतृत्व कर रही है, झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा और तमिलनाडु में डीएमके। महाराष्ट्र में शिवसेना नेतृत्व कर रही थी, लेकिन शिवसेना में विभाजन के बाद ये लोग सरकार से बाहर हो गए। तो ये चार बड़े इंपॉर्टेंट राज्य हैं और इन चार राज्यों में कुल 141 लोकसभा सीटें हैं। अगर यूपीए के जो घटक दल हैं अगर एक साथ रह जाते हैं और ये एक, एक इनके बीच तालमेल हो जाता है, ये सहमति बन जाती है, जिसमें महाराष्ट्र में कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना, बिहार में राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल यू, कांग्रेस, झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस, तमिलनाडु में डीएमके और कांग्रेस, इनके बीच अगर तालमेल बन जाता है, सहमति बन जाती है, तो इन 141 सीटों पर BJP के मुकाबले विपक्ष का एक एक उम्मीदवार होगा, यानी सीधी लड़ाई होगी इन 141 सीटों पर। उसके बाद आते हैं इनके असर के जो मजबूत राज्य हैं, जैसे पश्चिम बंगाल है जहां तृणमूल कांग्रेस की सरकार है, तेलंगाना है जहां के चंद्रशेखर राव की सरकार है, दिल्ली है और पंजाब है जहां दोनों जगह आम आदमी पार्टी की सरकार है। इन चार राज्यों में उन्यासी सीटें हैं लोकसभा की। तो यहां भी अगर ये इनके बीच सहमति बन जाती है, कांग्रेस यहां अपना इंटरेस्ट छोड़ती है या पंजाब में एक आध दो सीटें लेती है, बंगाल में एक दो सीट, इस तरह की सीटें लेकर के कांग्रेस अगर तैयार हो जाती है तो ये उन्यासी सीटें और होंगी जिस पर साझा उम्मीदवार हो सकता है। उसके बाद कर, केरल और कर्नाटक है। इन दोनों इन दोनों राज्यों में भी केरल में लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट की सरकार है और वहां यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट जो कांग्रेस के लीडरशिप वाली है वो भी काफी मजबूत है, उन्हीं दोनों के बीच लड़ाई होती है। और कर्नाटक में कांग्रेस जेडीएस है विपक्ष में, BJP वहां सल्किंग है, अभी तीन साल से तीन साल की सरकार के बाद वो चुनाव लड़ने जा रही है, तो वहां उसकी स्थिति एंटी इनकम्बेंसी की वजह से थोड़ी वल्नरेबल है। तो केरल और कर्नाटक में भी अगर अलायंस हो जाता है इन पार्टियों के बीच, केरल में कांग्रेस और लेफ्ट के बीच में, कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस के बीच में, तो वो 48 सीटें हैं।
और उसके बाद उत्तर प्रदेश की 80 सीटें हैं, जहां बहुजन समाज पार्टी तो गठबंधन में नहीं आएगी, लेकिन कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और कुछ दूसरी छोटी पार्टियों का गठबंधन होता है तो 80 सीटों पर हो जाएगा। तो ये कुल मिलाकर के 348 सीटें हो जाएंगी। 543 में से ये 348 सीटें जिन पर अपोजिशन की मजबूत प्रेजेंस है, वो अगर चाहें तो वहां उनका अलायंस हो सकता है। एक एक दो दो पार्टियों का ही अलायंस होगा, लेकिन उतने से मुकाबला आमने सामने का हो जाएगा BJP से। इसके बाद जो एक सौ पंचानवे सीटें बचती हैं उसमें 25 सीट आंध्र प्रदेश की है, जहां कांग्रेस की कोई प्रेजेंस नहीं है, जहां BJP की भी कोई प्रेजेंस नहीं है। वहां की लड़ाई वाईएसआर कांग्रेस और टीडीपी के बीच में होगी, इसलिए वहां एक बिल्कुल दूसरा समीकरण होगा। कौन अपोजिशन के साथ रहेगा, कौन सरकार के साथ जाएगा, ये अभी नहीं कहा जा सकता है। और इसी तरह से नॉर्थ ईस्ट की 25 सीटें हैं, जहां हर स्टेट में छोटी-छोटी जो प्रादेशिक पार्टियां हैं उनकी क्या स्थिति रहती है, ये अभी तीन पूर्वोत्तर के तीन राज्यों में चुनाव हुए हैं जिनके नतीजे 2 मार्च को आएंगे, उनसे पता चलेगा। तो ये 50 सीटें अलग करते हैं, उसके बाद बचती हैं 145 सीटें। इसमें 21 सीट उड़ीसा की है, जहां पिछली बार बहुत अच्छा परफॉर्म किया था BJP ने, हालांकि वो तब भी नंबर 2 पार्टी रही थी और बीजू जनता दल को ज्यादा सीटें मिली थी। और इस बार वहां घमासान लड़ाई होनी है, BJP को अपनी जीती हुई 8 सीटें बढ़ा बचानी है। वहां वहां भी कांग्रेस की प्रेजेंस नहीं है या दूसरी अपोजिशन पार्टी जो खुल करके BJP का विरोध कर रही है उसकी प्रेजेंस नहीं है। इसलिए इन 21 सीटों को भी अलग करें तो बचती हैं 124 सीटें, जो भारतीय जनता पार्टी के सबसे मजबूत असर वाले इलाके में 124 सीटें हैं और जहां कांग्रेस के साथ सीधा मुकाबला है। इन 124 में से 114 सीट अभी BJP के पास है, 10 ही सीट दूसरी पार्टियों के पास है। इसमें गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, दिल्ली, दिल्ली तो पहले जोड़ दिया है आम आदमी पार्टी वाले में, हरियाणा है, हिमाचल है और उत्तराखंड है। ये 124 सीटों वाले राज्य हैं जहां BJP और कांग्रेस के बीच में मुकाबला होना है। अगर कोई भी विपक्षी पार्टी यहां आकर के घुसपैठ नहीं करती है, कांग्रेस का वोट काटने के लिए अपना उम्मीदवार नहीं उतारती है, तो कांग्रेस और BJP के बीच मुकाबला होगा। और जो देश में दूसरा माहौल बनेगा oppositionunity का, उसका कुछ फायदा यहां कांग्रेस को मिल सकता है। कांग्रेस यहां कुछ सीटें कम कर सकती है BJP की। तो ये एक मॉडल होगा जो एक तरह से कह सकते हैं कि 2024 के लिए बिल्कुल नया मॉडल है, लेकिन इसके बैकग्राउंड में कहीं ना कहीं उन्नीस सौ नवासी और 2004 का जो प्रयोग था, उस प्रयोग से सफल सबक लेकर के विपक्षी पार्टियों को इसका ताना बाना बनाना होगा। गठबंधन ढीला ढाला होगा, राज्यवार होगा। और जिस तरह से 1977 में कोई नेता घोषित नहीं था, 2004 में कोई नेता घोषित नहीं था, उसी तरह से इस बार भी कोई नेता घोषित नहीं करना होगा, क्योंकि नेता घोषित करने की जिद हुई तो विपक्ष का गठबंधन नहीं बनेगा, या नेता घोषित हुआ तो ये कहने में कोई हिचक नहीं है कि अभी अपोजिशन के पास कोई नेता नहीं है जो एक चेहरा लेकर के और Narendra Modi से मुकाबला कर सके। बिना कोई चेहरा लिए निराकार रह के अगर अपोजिशन लड़ता है तब तो लड़ सकता है, लेकिन जैसे चेहरा घोषित होगा वैसे नुकसान हो जाएगा। इसलिए बिना कोई चेहरा लिए, बिना किसी राष्ट्रीय स्तर पर कोई गठबंधन बनाए, राज्यवार गठबंधन करके अगर अपोजिशन लड़ता है तो वो एक मॉडल होगा जिसकी सफलता की उम्मीद की जा सकती है। धन्यवाद।
कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।